Hello everyone, welcome to the new learning video. और आज की वीडियो में हम बात करेंगे अबाउट Trendlines। तो देखो, हमने पिछली वीडियो में क्या सीखा था कि जो ट्रेंड होते हैं वो बेसिकली तीन टाइप के होते हैं, up trend, down trend and sideways. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा, आप उसे जाके देख सकते हैं। सो एनीवेज देखो अब, सो Trendline क्या हुई, ठीक है, Trendline क्या चीज़ होगी। तो हम Trendline क्या होती है बेसिकली, ये एक्ट करती है एज अ सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस का, सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस का किसके साथ, अलॉन्ग विद दी, जब हम इसे ड्रॉ करते हैं, ठीक है, ट्रेंड की डायरेक्शन में, कहाँ किसके साथ, पिवट हाई या फिर पिवट लो के साथ, ठीक है। तो अब आपको पक्की बात है कि कुछ नहीं समझ आया होगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ, पिवट हाई पिवट लो। तो देखो अब हम इसे डिटेल में समझते हैं कि ये क्या होता है। मान लो अब डाउन ट्रेंड है, ठीक है, ऐसे डाउन ट्रेंड चल रहा है, तो उसमें क्या होता है, हमने देखा था कि डाउन ट्रेंड में हमेशा क्या होते हैं, lower highs and lower lows, ठीक है, तो इस तरह से चलेगा। तो इसमें क्या होगा, ये क्या होगा, इसके पिवट हाईज हो गए डाउन ट्रेंड में, ठीक है, क्योंकि ये हाई है ना ट्रेंड के, तो पिवट हाईज हो गए, ठीक। तो इसके साथ हम ड्रॉ करते हैं किसको, Trendline को, along with the pivot highs, ठीक है। ये एक रफ डायग्राम बना देते हैं। तो क्या हो रहा है यहाँ पे, आप देख पा रहे हो कि जब मैंने इसे ड्रॉ किया तो ये किसका काम कर रही है, ये बेसिकली रेजिस्टेंस का काम कर रही है ना, यानी कि प्राइस इसके ऊपर नहीं जा पा रहा। अगर आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बारे में नहीं पता, इस पर भी डिटेल वीडियो बन रखी है, तो उसका भी मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसे देख लेना। तो ये एज ए रेजिस्टेंस का काम कर रही है, कौन सी Trendline हमारी डाउन ट्रेंड में, ठीक है। सिमिलरली मान लो अब अप ट्रेंड में क्या होता है, हमने देखा था कि अप ट्रेंड में क्या लगते हैं, अप ट्रेंड में लगते हैं higher highs and higher lows, ठीक है, इस तरह से। तो अब Trendline कहाँ पर लगेगी, क्योंकि अप ट्रेंड है तो पिवट लोज के साथ, ठीक है। पिवट लोज कौन से हो गए हमारे पास, ये वाले, ठीक है। तो आपने कंफ्यूज नहीं होना, हम आगे जाके देखते हैं, इसे इजी करेंगे। तो पिवट लोज के साथ लग रही है, हम ड्रॉ कर रहे हैं Trendline को, और क्या हो रहा है, ये किसका काम कर रही है Trendline, अब अप ट्रेंड में सपोर्ट का, ठीक है। तो हमें इतना मालूम हो गया। अब हम देखेंगे कि ये चार्ट पर किस तरह से दिखता है, ताकि आपकी कंफ्यूजन थोड़ी सी दूर हो जाए। तो देखो ये हम क्या देख पा रहे हैं, हमें पता था कि ये क्या लग रहे हैं, जब डाउन ट्रेंड होता है तो लोअर हाइज लोअर लोज लगते हैं। तो ये क्या है, हम अब हम Trendline ड्रॉ कर सकते हैं। देखो जब भी मैंने यहाँ से Trendline ड्रॉ की, ठीक है, तो इसका क्या मतलब हुआ कि यहाँ से प्राइस जो है वो रिजेक्ट हो सकता है। जैसे कि देखो एक बार मैंने ड्रॉ की तो यहाँ से प्राइस रिजेक्ट हो सकता है, तो रिजेक्शन के बाद जब अगेन यहाँ पर प्राइस आया तो क्या हुआ, यहाँ पर उसने ब्रेक कर दिया Trendline को, यानी कि क्या हुई, जो रेजिस्टेंस बन रही थी ना डाउन ट्रेंड में, ये जो रेजिस्टेंस बन रही थी, यहाँ से प्राइस रिजेक्ट नहीं हुआ और प्राइस कंटिन्यू हो गया। तो जैसे ही प्राइस कंटिन्यू हुआ यहाँ से, तो आप देख पा रहे हो कि अगर हम यहाँ से एंट्री लेते और यहाँ के नीचे का Stoploss लगाते तो जो प्राइस है देखो अब कंटिन्यू कर रहा है अप ट्रेंड में, ठीक है। तो क्या हुआ बेसिकली, जब Trendline ब्रेक हुई डाउन ट्रेंड में तो प्राइस क्या हो गया, रिवर्स हो गया और अप ट्रेंड में चला गया, ठीक है। अब हम देखेंगे कि अप ट्रेंड में जब हो तब क्या होता है, ठीक है।
तो अब आप देख पा रहे हो यहाँ पर क्या हुआ कि इस तरह से हम Trendline ड्रॉ करेंगे अब, ठीक है, किसके साथ, पिवट लोज के साथ, क्योंकि कौन सी चीज़ है, अप ट्रेंड चल रहा है तो पिवट लोज के साथ। तो आप देख पा रहे हो कि जैसे ही मान लो एक बार यहाँ से ऊपर गया, फिर से नीचे आया, हमने यहाँ पर Trendline ड्रॉ कर दी थी, ठीक है, इस तरह से मान लो कर लेते। अब हम इसे एक्सटेंड करेंगे ना, तो जैसे ही इसके पास फिर से प्राइस आया Trendline के पास, क्या हुआ, रिजेक्ट हुआ था, यानी कि सपोर्ट मिली उसे यहाँ से अप ट्रेंड में। और उसके बाद जब यहाँ पर फाइनली क्या हुआ, नहीं रिजेक्ट हो पाया और इसे ब्रेक किया, तो आप देखो कि कितना बड़ा मूव आया, ठीक है, यानी कि कितनी बड़ी कैंडल बनी। और उसके बाद प्राइस थोड़ी देर के लिए कंटिन्यू होगा किसमें, डाउन ट्रेंड में। अब मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, अगेन फिर से क्या बना सकता हूँ, आप देख पा रहे हो कि यहाँ से एक और Trendline बना दूंगा। तो जब मैंने अगेन Trendline बनाई किसमें, डाउन ट्रेंड में, तो अब फिर से किसका काम करेगी, रेजिस्टेंस का, ठीक है। तो आपने कंफ्यूज नहीं होना है, इसे प्रैक्टिस करके देखना है। अगर आपको एक बार में वीडियो नहीं समझ आएगी तो आप फिर से देखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो अगेन देखो क्या हुआ, यहाँ से फिर से Trendline ब्रेक हुई जब, तो मूव कितनी तेज़ी से आया, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या बोल सकते हैं, हमने ये सीखा कि जब भी Trendline ब्रेक होती है, ठीक है, मेजर Trendline जब भी ब्रेक होती है तो क्या आता है हमारे पास, मूव आता है अच्छे वाला, ठीक है। तो क्या होता है, गुड, यानी कि गुड प्राइस चेंज, किस डायरेक्शन में, in our opposite direction, in opposite direction. अब इसका क्या मतलब हुआ, जैसे कि हम क्या देख पा रहे थे कि जब क्या हुआ था, जब डाउन ट्रेंड था, है ना, इसमें जब क्या हुई, ब्रेक हुई थी हमारी रेजिस्टेंस लेवल, यानी कि Trendline जो रेजिस्टेंस का काम कर रही थी, जब ये ब्रेक होगी ना तो मूव बड़ा आएगा ऐसे। और सिमिलरली अप ट्रेंड में क्या होगा, अब ये सपोर्ट का काम कर रही थी, तो जब भी ये ब्रेक होगी तो मूव बड़ा आएगा, ठीक है। तो इस तरह से जब Trendline ब्रेक होती है तो हम क्या बोल सकते हैं कि ऑपोजिट डायरेक्शन में क्या हो रहा है, मूव बड़े आ रहे हैं। तो जब हम एंट्री लेना चाहेंगे तो हम वेट कर सकते हैं ना कि कब एंट्री लेंगे, जैसे ही Trendline ब्रेक होगी तो हम एंट्री लेंगे। लेकिन हम सिर्फ इसका यूज़ नहीं करते Trendline का, इसके साथ कॉम्बिनेशन में प्राइस एक्शन, Support/Resistance सबका यूज़ करना होता है। ये एक फैक्टर होता है जिसे हम यूज़ करते हैं, ठीक है, कॉम्बिनेशन ऑफ फैक्टर्स में। तो देखो ये तो यहाँ पर होगी हमारी ये चीज़। अब दूसरी चीज़ क्या आती है, ये चीज़ का आपने ध्यान रखना है कि जब मैं बोल रहा हूँ ना कि जब Trendline ब्रेक हुई, ठीक है, जैसे Trendline ब्रेक हुई तो इसका ये मतलब नहीं है कि जो प्राइस है यानी कि ट्रेंड का डायरेक्शन है वो क्या हो गया, रिवर्स, ठीक है, ये नहीं हम बोल रहे। बस हम ये कह सकते हैं कि हाँ, कि जो मूवमेंट है ना प्राइस की, जो प्राइस की मूवमेंट है वो चेंज होगी, ठीक है, कौन सी होगी, अच्छे वाली होगी, ठीक है, गुड प्राइस चेंज आएगा। लेकिन हम ये नहीं बोल सकते कि ट्रेंड चेंज हो जाएगा, ठीक है, ये ज़रूरी नहीं है। हो सकता है थोड़ी देर के लिए ट्रेंड यहाँ से चेंज हो, थोड़ी देर के लिए प्राइस मूवमेंट आए और उसके बाद फिर से यहाँ पर कंटिन्यू कर जाए। तो इसके लिए हम प्राइस एक्शन देखते हैं या और भी फैक्टर देखते हैं, ठीक है, वो हम आगे सीखेंगे आने वाली वीडियोस में। तो देखो ये चीज़ होती है, यानी कि ट्रेंड रिवर्स होगा ये कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन हाँ प्राइस चेंज आ सकता है यहाँ पर अच्छे वाला, ये हमें कंफर्मेशन मिल जाती है। जब डाउन ट्रेंड में क्या होती है, Trendline ब्रेक होती है तो क्या होता है, अपसाइड मूव आएगा, और जब अप ट्रेंड में ब्रेक हो रही है तो जो सपोर्ट का काम कर रही थी तो डाउन साइड मूव आएगा, ठीक है। तो हमने इतना सीख लिया अब तक। अब देखो उसके बाद क्या होगा, जैसे हम बात कर रहे थे कि अप ट्रेंड में, तो जब मुझे ऐसे दिख रहा है अप ट्रेंड में कि इस तरह से जा रहा है प्राइस, तो मैं क्या कर सकता हूँ, अब मैं एंट्री भी तो कर सकता हूँ ना। मान लो मुझे क्या पता है कि यहाँ से इसे अगेन एंड अगेन क्या मिल रही है, सपोर्ट मिल रही है अप ट्रेंड में। तो देखो मैं अब क्या करूँगा, मैं यहाँ से मान लो प्राइस ऊपर गया, फिर से नीचे आया, फिर से ऊपर गया, ऐसे कंटिन्यू हो रहा है। अगर मान लो यहाँ से प्राइस नहीं ब्रेक कर पाया इस Trendline को, तो इसका मतलब चांसेस है कि प्राइस ऊपर जाएगा। तो मान लो जब यहाँ से ऊपर जाना स्टार्ट होगा प्राइस, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एंट्री लूँगा, यानी कि मैं एंट्री ले पा रहा हूँ सस्ते प्राइस में, ठीक है। यहाँ से एंट्री ली और देखो अब मेरा Stoploss कितना छोटा हो गया यहाँ पर, ठीक है। इसके नीचे Stoploss लगा दिया तो मुझे जो टारगेट जो मिलेगा वो अच्छा वाला मिल जाएगा, ठीक है, अच्छा प्राइस चेंज आएगा। तो हम इस तरह से एंट्री कर सकते हैं अपनी ट्रेड की छोटे से Stoploss के साथ। तो उसके साथ क्या होगा, हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशो अच्छा हो जाएगा, ठीक है, रिस्क रिवॉर्ड रेशो हमारा अच्छा होगा। अगर हमें इसके बारे में भी नहीं मालूम कि क्या है रिस्क रिवॉर्ड रेशो, तो आप रिस्क मैनेजमेंट की पूरी प्लेलिस्ट जाके चेक कर सकते हो, उसमें सब कुछ सिखा रखा है, ठीक है। तो देखो ये तो होगी किसकी बात, अप ट्रेंड में। अब उसके बाद क्या हो गया, अब आ गया डाउन ट्रेंड। तो डाउन ट्रेंड में भी तो हम सेम चीज़ कर सकते हैं ना कि अच्छी वाली एंट्री ले सकते हैं छोटे से Stoploss के साथ। तो उसमें क्या हो गया, मान लो प्राइस ऐसे नीचे आ रहा है, ठीक। तो जब मुझे लग रहा है कि मैं इस तरह से अपनी Trendline ड्रॉ कर सकता हूँ इस तरह से, तो जैसे ही मान लो अगेन एंड अगेन रिजेक्शन आ रही है ऊपर से, अब मुझे लगा कि यहाँ से ब्रेक नहीं कर पाया प्राइस, तो जैसे ही यहाँ से ब्रेक नहीं किया और नीचे को जाना स्टार्ट हुआ तो मैं यहाँ से एंट्री लूँगा, ठीक है। तो मेरा जो Stoploss है छोटा सा हो जाएगा यहाँ पर, तो मेरी जो एंट्री है वो बढ़िया वाली हो जाएगी और प्राइस जो है वो कंटिन्यू कर जाएगा नीचे की साइड, ठीक है। तो इस तरह से हम अप ट्रेंड या फिर डाउन ट्रेंड में Trendline का यूज़ करके क्या कर सकते हैं, अच्छी वाली एंट्री कर सकते हैं जिसमें रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी हमारा अच्छा होगा। अच्छा ठीक है, ये तो चीज़ होगी। अब हम एक और चीज़ देखेंगे जो कि इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि अच्छा मेजर Trendline कौन सी होगी अब, ठीक है, मेजर Trendline की क्या पहचान होगी, उसके लिए सिंपल चीज़ है। पहली चीज़ तो मल्टीपल टच होने चाहिए। मल्टीपल टच यानी कि वहाँ से price again and again reject होना चाहिए, ठीक है। जैसे हम देख पा रहे हैं कि ऐसे नहीं कि मान लो सिर्फ एक बार रिजेक्ट हो रहा है, ठीक है, इस तरह की Trendline नहीं। जैसे यहाँ पे देखा कि मल्टीपल टाइम टच हो, ठीक है, same for the down trend. और दूसरी चीज़ क्या हो कि किस तरह से हमें ड्रॉ करनी है, तो उसमें क्या करेंगे हम, हम देखेंगे सिंपली अगर टाइम फ्रेम जो है हमारे पास, अगर टाइम फ्रेम है शॉर्टर, ठीक है, छोटा टाइम फ्रेम है यानी कि एक मिनट या पाँच मिनट का, तो हम क्या करेंगे बॉडी के साथ, यानी कि कैंडल स्टिक की जो बॉडी होगी उसके साथ हम ड्रॉ करेंगे किसको, Trendline को। लेकिन अगर मान लो टाइम फ्रेम बड़ा हुआ, जैसे कि पंद्रह मिनट से लेके या भी उससे बड़े होंगे, जो भी उससे बड़े टाइम फ्रेम होंगे, तो उसमें क्या करेंगे हम, हम विक को भी कंसीडर करेंगे, यानी कि हमने जो ड्रॉ करनी है ना Trendline, उसको विक के साथ ड्रॉ करना है। चलिए हम क्या करते हैं, इसे चार्ट पर देख लेते हैं। अब देखो क्या हो रहा है यहाँ पे, जब मैं बात कर रहा हूँ ये वन डे टाइम फ्रेम की बात हो रही है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, इस तरह से क्या करना है, कंसीडर करना है विक्स को। जैसे कि मैंने यहाँ पे ड्रॉ की, तो आपने इस पर हाई पर लगा के सिमिलरली क्या कर रहे हैं हम यहाँ पे, देखो यहाँ पर भी हाई पर लगा रहे हैं। तो इस तरह से, क्योंकि वन डे टाइम फ्रेम था, अगर मैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर आऊँगा तो यहाँ पर आपने क्या करना है, तब आप विक को इग्नोर कर सकते हो या फिर एक मिनट के टाइम पर। तो आप सिंपली बॉडी के साथ क्या कर सकते हो, बॉडी के साथ अपनी Trendline को ड्रॉ कर सकते हो, जैसे कि हम यहाँ पे देखेंगे। अब आप यहाँ पे विक को इग्नोर करके सिंपली बॉडी के साथ Trendline को ड्रॉ कर सकते हो छोटे टाइम फ्रेम के लिए, ठीक। तो ये चीज़ होती है हमारे पास कि हम किस तरह से मेजर Trendline की पहचान करते हैं और किस तरह से हमें ड्रॉ करनी है बड़े टाइम फ्रेम पर और छोटे टाइम फ्रेम पर Trendline को। तो देखो हमने ये बात की कि अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड के लिए Trendline होती है, लेकिन जो थर्ड ट्रेंड था वो कौन सा था, हमने यहाँ पे बात की थी। थर्ड ट्रेंड होता है हमारे पास sideways trend, right, sideways trend, जिसमें randomly higher high, higher low, lower high, lower low लगते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होगा फिर देखो, इसमें सिंपल सी चीज़ होगी, हम इसमें यूज़ करेंगे Support/Resistance का, क्योंकि Trendline भी तो Support/Resistance का ही काम कर रही है ना, लेकिन वो किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में प्राइस जा रहा है तो इसलिए Trendline ड्रॉ कर रहे हैं। लेकिन जब साइडवेज ट्रेंड होगा तो Support/Resistance का हम यूज़ करेंगे, ठीक है। तो देखो अगर आपको नहीं पता Support/Resistance डिटेल्ड में, इस पर एक वीडियो बन रखी है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप उसे जाके जरूर देखना। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करें, आपको कुछ सीखने को मिला इस वीडियो से तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें, सो that उन्हें भी कुछ नया सीखने को मिले, और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.